अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. Mostly papers में math part में heads and feet से रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है जिसको सॉल्व करने में स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है, उनकी इक्वेशंस नहीं बन रही होती। तो आज हम उसकी trick डिस्कस करेंगे कि कैसे इक्वेशंस बनाए बगैर हम उसको एक सिंगल स्टेप में सॉल्व कर सकते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पेपर में इस तरह का क्वेश्चन आपके पास आता है, a farmer raises chickens and cows. एक किसान है जिसने मुर्गियां और गाय रखी हुई हैं। If his animals have a total of 120 heads, अगर उनकी तादाद काउंट की जाए तो वो 120 बनती है। And a total of 300 feet, अगर उनके लेग्स कैलकुलेट किया जाए, उनके फीट कैलकुलेट किए जाए तो वो 300 बनते हैं। Find the number of chickens, हमने बताना है कि उसके एनिमल्स में से चिकन्स कितने हैं। तो इसका जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन है वो आपके सामने शो किया गया है। हमें पहले पहली इक्वेशन बनानी होती है जिसमें हम यूज़ करते हैं कि एनिमल्स कितने हैं, दूसरी इक्वेशन में फिट को यूज़ करते हुए दूसरी इक्वेशन बनती है, फिर उनको साइमल्टेनियसली सॉल्व करना होता है, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्टिंग है। तो हम इसको रिकमेंड नहीं करेंगे, हम इसकी trick को देखते हैं कि कैसे हम एक सिंगल स्टेप में इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो ये वही क्वेश्चन है जो पिछली स्लाइड में शो हुआ था आपके पास। चिकन्स हैं और काउज हैं, हमें टोटल उसके heads गिवन है और फिट गिवन है, हमने बताना है कि इसमें नंबर ऑफ चिकन्स कितने हैं। तो आप इसकी trick नोट कर लें। सबसे पहले आपने ये देखना है कि जो एनिमल्स आपसे पूछे गए हैं उनकी लेग्स कितनी होती हैं। उसने क्या पूछा है, find number of chickens. Chickens की टू लेग्स होती हैं, तो आप याद रख लें कि टू लेग वाले एनिमल अगर पूछे जाएंगे तो उसके लिए ये फार्मूला शो लिखना है आपने, जो मैं अभी लिख रहा हूं। सबसे पहले आपने लिखना है four H minus F divided by two. बस इस फार्मूला को याद रख लें, इसमें आपने एच और एफ सब्स्टिट्यूट करना है और आपके पास आंसर आ जाना है। बस क्या काम करना है आपने, ये देखना है कि कितने लेग वाले एनिमल पूछे गए हैं। चिकन्स पूछे गए हैं, चिकन्स की दो लेग्स होती हैं, तो ये फार्मूला याद रख लें, four H minus F divided by two. इसमें आपके पास देखें जो नंबर ऑफ heads हैं वो गिवन है 120, तो आप एच की जगह पे 120 पुट कर देंगे। उसके बाद माइनस साइन आ गया, उसके बाद फीट देखिए कितने हैं, फीट आपके पास है 300, तो उसकी जगह पे 300 पुट कर देंगे डिवाइडेड बाय 2। अब सिंप्लीफाई करना है, four into one, four into one twenty, four eighty हो गया, minus three hundred divided by two. इसको आप सिंप्लीफाई करें, four eighty minus three hundred one eighty, one eighty divided by two, तो आपके पास 90 चिकन्स आंसर आ जाएगा। कुछ भी इक्वेशन बनाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप ये फार्मूला यूज करें four H minus F divided by two, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। अगर आपको trick बहुत अच्छी लगी है तो उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।
लास्ट क्वेश्चन में हमने क्या किया है कि दो लेग वाले एनिमल पूछे गए थे तो उसके लिए एक छोटा सा फार्मूला हमने याद किया है। अब यहाँ पे हम जो ये क्वेश्चन शो हो रहा है इसमें हमारे पास फोर लेग वाले एनिमल के लिए हम देखेंगे कि फोर लेग वाले एनिमल के लिए क्या फार्मूला है। उसके लिए भी छोटी सी मॉडिफिकेशन है, बस उसको याद रखना है आपने। तो ये देखिए वो कह रहा है जी एक किसान है जिसके पास मुर्गियां हैं और साथ में रैबिट्स हैं, खरगोश। If his animals have a total of one twenty one forty heads, one forty heads हैं, टोटल जानवरों की तादाद वन फोर्टी है, and total of three sixty feet, और टोटल जो लेग्स हैं वो थ्री सिक्सटी हैं, हमें बताएं उसमें से रैबिट्स कितने हैं। अब मैंने पहला स्टेप आपको क्या बताया है कि आपने ये देखना है कि जो एनिमल्स पूछे गए हैं उन, उनकी लेग्स कितनी हैं। उसने कहा है find number of rabbits, rabbits की फोर लेग्स होती हैं, तो फोर लेग वाले एनिमल अगर पूछे जाएं तो उसके लिए आपने ये फार्मूला नोट कर लें, F minus two H divided by two. पीछे वाला फार्मूला याद रखें और ये फार्मूला याद रखें। बस आपको ये देखना है कि जो एनिमल्स पूछे गए हैं उनकी लेग्स कितनी हैं। टू लेग वाले एनिमल होंगे तो पीछे वाला फार्मूला लगा देना है, फोर लेग वाले होंगे तो ये वाला फार्मूला लगा देना है। इसमें जो एफ और एच है वो नंबर ऑफ फीट और नंबर ऑफ हेड है रेस्पेक्टिवली। तो यहाँ पे आपको देखें जो फीट गिवन है वो आपके पास है थ्री सिक्सटी, तो आप एफ की जगह पे थ्री सिक्सटी पुट कर देंगे, माइनस आपके पास heads कितने हैं वन फोर्टी, तो minus two into one forty divided by two आ जाएगा। इसको आप सिंप्लीफाई कर लें, three sixty minus two into one forty two eighty होता है, डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा। Three sixty minus two eighty eighty हो गया, एटी डिवाइडेड बाई टू, तो आपके पास फोर्टी रैबिट्स आंसर आ जाएगा। बस आप दो फार्मूलाज याद रख लें और आपके पास आंसर आ जाना है, that's it. अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, ये आपके पास एक क्विज है, इसको trick यूज करते हुए सॉल्व करें। देखें जो एनिमल पूछे गए हैं उनके लिए कौन सा फार्मूला यूज होना है, heads कैलकुलेट करें, लेग्स कैलकुलेट करें और फार्मूला में पुट करें और डायरेक्टली आंसर निकाल लें। वीडियो को इधर पॉज कीजिए, अपना क्वेश्चन कंप्लीट कीजिए और फिर वीडियो को रिज्यूम करके अपना आंसर आप नेक्स्ट स्लाइड में चेक कर सकते हैं। तो ये आपके पास क्विज का सोल्यूशन है। अगर आपका आंसर 36 पिजन्स आ रहा है तो आपके पास आपका आंसर बिल्कुल परफेक्ट है, आपको trick की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। जो स्टूडेंट्स gat, नेट और हैट की प्रिपरेशन के लिए हमारी ऑनलाइन अकेडमी को ज्वाइन करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह पूरे कोर्स की प्रॉपर प्रिपरेशन करवाई जाएगी। Thank you for watching full video. Please like, share and subscribe for more math tricks. इस चैनल पे और भी काफ़ी सारी मैथ की tricks अपलोड हो चुकी हैं जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।